हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel gk Prince academy में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हिंदी के कुछ क्वेश्चंस का, जो कि UPSSSC lower के मेंस में ये एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने अगर सिलेबस देखा होगा UPSSSC lower mains का, तो उसमें जो है 25 क्वेश्चन हिंदी से पूछे जाएंगे, जो कि आपके एग्जाम्स में आपका जो है रैंक बनाने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और ये ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चा जो है, हर कोई बच्चा लगभग 25 में 20 करना चाहते है या कर लेता है। तो आइए देखते हैं उसी सीरीज़ में ये पहला प्रैक्टिस सेट है जिसमें हम हिंदी से 25 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन करेंगे। ये यूथ कंपटीशन से क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्वेश्चन और ये प्रैक्टिस सेट जब तक चलेगा, जब तक कि एग्जाम नहीं हो जाएंगे, ठीक है। तो lower mains के लिए इम्पॉर्टेंट है और ये पहला क्वेश्चन है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से बड़ा ऊ किस प्रकार का स्वर है, ठीक है, यह क्वेश्चन है। अब इसमें ऑप्शन दिया है पश्च विवृत या अग्र समृत या फिर अग्र विवृत या फिर पश्च पश्च समृत, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा पश्च समृत। क्यों? क्योंकि भाषा विज्ञान की दृष्टि से जो छोटा ऊ या बड़ा ऊ जो होता है ये पश्च समृत स्वर होता है। जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का पश्च भाग कार्य करता है उसे पश्च स्वर कहा जाता है, ठीक है। और अब इसमें एग्जाम्पल है जैसे बड़ा आ है, छोटा ऊ है, बड़ा ऊ है, ठीक है, ओ है, आओ है, तो ये सारे एग्जाम्पल के रूप में जो ये पश्च स्वर के पश्च स्वर में आते हैं। समृद्ध उन स्वरों को कहा जाता है जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार लगभग बंद रहता है। तो मुख द्वार के आधार पर जो है चार प्रकार के बांटे गए हैं। एक है विवृत और दूसरा अर्ध विवृत और तीसरा अर्ध समृत और एक समृत, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा डी पार्ट, पश्च समृद्ध होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो लिखित भाषा में मूल ध्वनियों के लिए चिन्ह मान लिए गए हैं, जिस रूप में ये लिखे जाते हैं उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो लिखित भाषा में मूल ध्वनियों के लिए जो चिन्ह मान लिए गए हैं तथा जिस रूप में लिखे जाते हैं उसे क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन है। तो उसे जो है लिपि कहते हैं, लिपि। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, लिपि, ठीक है। लिखित भाषा में मूल ध्वनियों के लिए जो चिन्ह मान लिए गए हैं तथा जिस रूप में ये लिखे जाते हैं उसे लिपि कहा जाता है। और हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अब इसमें जो है स्वर है, स्वर वर्ण है जो अन्य वर्णों की सहायता के बिना स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं, ठीक है, बोले जाते हैं, तथा स्वरों की सहायता से उच्चारित होने वाले वर्णों को व्यंजन कहा जाता है। तो इसमें आंसर जो होगा वो बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, बी पार्ट इसका सही हो जाएगा, लिपि। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हे भगवान डैश डैश मेरी रक्षा करो, दिए गए विकल्पों में सही का चयन करके रिक्त स्थान भरना, ठीक है। इसमें जो है क्या लगेगा, कौन सा चिन्ह लगेगा ये बताना है, ठीक है। इसमें ऑप्शन दिया गया विस्मयादिबोधक चिन्ह या फिर क्रिया या फिर सर्वनाम या फिर संज्ञा। तो इसमें देखिए लगेगा जो है वो विस्मयादिबोधक चिन्ह लगेगा। क्यों? क्योंकि हे भगवान यानी कि हे जो है ये लिखा ये विस्मयादिबोधक चिन्ह के रूप में होता है और विस्मयादिबोधक चिन्ह का होता है ये इस टाइप का, ठीक है। एक डंडी उसके ऊपर नीचे उसके नीचे एक बिंदी होता है, ये विस्मयादिबोधक चिन्ह का साइन होता है, ठीक है। तो ये बन जाएगा हे भगवान, ये बिंदी हो जाएगी और मेरी रक्षा करो, इस तरीके से इसका पूर्ण बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? निम्नलिखित शब्दों में से सही विकल्प को चिन्हित कीजिए, ठीक है। अब हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है ये बताना है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन है संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम या क्रिया के आधार पर। तो इसमें जो इसका लिंग निर्धारण करेंगे अगर हिंदी विशेषण हिंदी शब्दों में तो ये संज्ञा के आधार पर होता है, ठीक है। आंसर इसका हो जाएगा संज्ञा। क्यों होता है संज्ञा? जैसे संज्ञा क्या है तो जैसे नाम है तो नाम को ही नेमिंग वर्ड को ही संज्ञा कहा जाता है। जैसे राम, शाम, सीता, गीता, पहाड़, ऐसे इस तरीके से जगह का नाम हो गया, ठीक है। तो ये सारे जो है संज्ञा कहलाते हैं। तो जैसे राम जाता है तो इसमें क्या होगा, पुल्लिंग हो गया, ठीक है। सीता जाती है तो इसमें से क्या हो गया, स्त्रीलिंग हो गया। कैसे पता चला? राम और सीता के द्वारा। तो राम पुल्लिंग है, सीता स्त्रीलिंग है, तो ये लिंग निर्धारण जो है वो संज्ञा के द्वारा किया जाता है। आंसर इसका ये पार्ट हो जाएगा संज्ञा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो मुख्य तिथि के सम्मान में यह आयोजन किया गया है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द में कारक बताइए। ये जो रेखां रेखांकित शब्द है सम्मान में, इस वाक्य को बताना है कि इसमें कौन सा कारक प्रयुक्त हुआ है, ठीक है। तो देखिए इसमें मुख्य तिथि के सम्मान में ये आयोजन किया गया है, इसमें जो है वो अधिकरण कारक प्रयुक्त हुआ है, ठीक है। आंसर इसका ए पार्ट से ही हो जाएगा, अधिकरण कारक। क्यों? क्योंकि क्रिया आधार को सूचित करने वाली संज्ञा या सर्वनाम के स्वरूप को अधिकरण कारक कहा जाता है। और इसमें जो है इस कारक के चिन्ह में में शब्द आता है, में में। अब में अगर आपको जो कहीं भी सम, अगर दिख जाए वाक्य में तो वो उसमें जो है अधिकरण कारक प्रयुक्त हुआ होता है। जैसे तुम्हारे घर पर चार आदमी हैं तो इसमें पर भी आता है एक चिन्ह अधिकरण का, में या पर, ठीक है। ये दोनों शब्द जो है ये अधिकरण कारक के चिन्ह होते हैं। तो आंसर इसका ए पार्ट इसलिए हो जाएगा अधिकरण कारक। अगला प्रश्न देखते हैं। तो पाँव का तत्सम रूप क्या है, ठीक है। पाँव का तत्सम रूप, तो ये पूरा जो है UPSSSC lower mains के सिलेबस के अनुसार ही सारे क्वेश्चन लिए गए, जितने भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इसमें हैं।
और पूछे जाएंगे जो सिलेबस में दिया गया उसी हिसाब से, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है पाँव का तत्सम रूप बताना। तो तत्सम रूप पाँव का हो जाएगा पाद, ठीक है। पाद, पद, पैर नहीं होगा, इसमें पाद हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि पाँव का तत्सम रूप पाद होता है। संस्कृत में ऐसे शब्द जिसे ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उसे तत्सम शब्द कहा जाता है। जैसे अग्नि है, वायु है, पत्र है, सूर्य है, ठीक है। तो इसका आंसर ए पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्रत्यर्पण शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है ये बताना है। तो प्रत्यर्पण शब्द में उपसर्ग कौन सा लगा होता है? देखिए प्रत्यर्पण का विनाश करेंगे, विन्यास करेंगे सॉरी, तो हो जाएगा प्रति प्लस अर्पण, ठीक है, ये बनेगा। तो ये जो प्रति है यही उपसर्ग है, ठीक है। उपसर्ग कहाँ लगता है? शब्द किसी शब्द के आगे लगा हुआ हुआ होता है। दो चीज़ें होती हैं, उपसर्ग और प्रत्यय। तो प्रत्यय शब्द के मतलब पीछे लगता है, बाद में लगता है, और उपसर्ग जो है शब्द के आगे लगता है शब्द के। तो इसमें जो प्रति है, प्रति शब्द, यही जो है उपसर्ग है। तो आंसर इसका बी पार्ट से ही हो जाएगा, प्रति प्लस अर्पण। प्रत्यर्पण शब्द में प्रति उपसर्ग लगा होता है और ये संस्कृत का उपसर्ग है प्रति, ठीक है। अब अगर प्रति से देखा जाए तो और शब्द कौन कौन से बन सकते हैं? तो प्रतिक्षण है, प्रतिध्वन है, और प्रतिनिधि है, ठीक है, प्रतिकार है, प्रत्येक है, प्रतिदान है। तो ये सारे शब्द जो है बना सकते हैं इस प्रति उपसर्ग से। अगला प्रश्न देखते हैं, तो निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय एक साथ प्रयोग किया गया है? इसमें बताना है कि कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय एक साथ लगाया गया। तो देखिए हिस्सेदार, हिस्सेदार में जो देखा जाए तो इसको अगर हम विन्यास करेंगे तो हिस्सा हो जाएगा, ठीक है, हिस्सा, हिस्सा प्लस ए और प्लस दार। तो इसमें देखिए लास्ट में ए और दार आया, तो हिस, इन तीनों को मिलाकर हिस्सेदार बनता है। अब ए शब्द जो है ये प्रत्यय है, हिस्सा जो है मूल शब्द है, और ये दार जो है ये भी प्रत्यय है। तो इनमें दो प्रत्यय लगातार लगा गया है, तो इसलिए ये क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा क्योंकि उपसर्ग और प्रत्यय बताना है, ठीक है। अगला देखते हैं अभिमानी। तो अभिमानी में देखते हैं इसको विन्यास करेंगे तो अभि प्लस मान प्लस आनी, इस तरीके से इन दोनों तीनों को मिलाएंगे तो ये बनेगा अभिमानी, ठीक है। अब इसमें मूल शब्द जो है वो मान है और ये अभि जो है ये उपसर्ग हो गया और लास्ट में जो लगा हुआ है ये प्रत्यय हो जाएगा। तो देखिए ये क्वेश्चन के हिसाब से बैठ रहा है, उपसर्ग पहले लगा है अभि हो जाएगा, मान शब्द जो है ये मूल शब्द हो गया और आनी शब्द जो है ये प्रत्यय हो गया। तो आंसर इसका बी पार्ट से ही हो जाएगा अभिमानी, ठीक है। इसमें उपसर्ग अभि है और प्रत्यय जो है वो आनी है। इस तरीके से और देख लेते हैं कृपालुता में। तो कृपालुता में इसको हम अगर तोड़ेंगे तो कृपा प्लस लु प्लस ता, इस तरीके से कृपालुता होगा। अब इसमें दोनों प्रत्यय हैं जो कि लास्ट में लगे हुए हैं। भारतीयता में भारत प्लस ये प्लस ता, अब दो शब्द भारत जो हो गया वो मूल हो गया और ये और ता ये दोनों हो गया प्रत्यय, तो दोनों लास्ट में प्रत्यय लगा, इसलिए आंसर इसका जो है बी पार्ट से ही हो जाएगा प्रत्यय अभिमानी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आविर आविर्भाव का विपरीतार्थक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा होगा? यानी कि आविर्भाव का हमें बताना है कि विलोम शब्द कौन सा होगा, ठीक है। तो आविर्भाव का विलोम शब्द होता है तिरोभाव, आंसर इसका हो जाएगा तिरोभाव, ठीक है। अब इसमें अंतर्धान, सुप्त और समभाव ये तीनों नाम संगत नहीं है इसके सिवा, तो तिरोभाव इसका विलोम शब्द होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पूछा जाता है एग्जाम में, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अतिथि का पर्यायवाची शब्द बताना है कौन सा होगा? तो अमृत फल, उन्नयन, आजन्म, आगंतुक। तो इसमें आगंतुक जो है ये अतिथि का पर्यायवाची शब्द, पर्यायवाची माने समानार्थक सब समान शब्द जो हो उनसे मिलते जुलते उसी के अर्थ मतलब सेम अर्थ देते हैं। तो अतिथि और आगंतुक सेम अर्थ देते हैं, तो अतिथि का पर्यायवाची आगंतुक हो जाएगा। अतिथि का अगर और पर्यायवाची शब्द देखें तो पाहुन होता है, ठीक है, पाहुन, पाहुन भी होता है। इसके बाद मेहमान है, मेहमान, ठीक है, पाहुना ये भी पर्यायवाची शब्द है। और अभ्यागत, अभ्यागत ये भी पर्यायवाची शब्द है। तो अभ्यागत, पाहुन, मेहमान और पाहुना, ठीक है, इसके बाद आगंतुक, ये सारे जो हैं अतिथि के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पृथ्वी, ग्रहों और तारों आदि का स्थान जो है वाक्यांश के लिए एक शब्द उचित कौन सा होगा? तो समंदर, अंतरिक्ष, धरती और विश्व में से अंतरिक्ष को ही कहेंगे, क्योंकि अंतरिक्ष में पृथ्वी, ग्रह और तारा तीनों पाए जाते हैं, इसलिए इसका आंसर जो है अंतरिक्ष हो जाएगा। निह प्लस कलंक का सही संधि शब्द कौन सा है ये बताना, ठीक है। निह प्लस कलंक, तो निह प्लस प्लस आ, कलंक का सही शब्द आंसर हो जाएगा इसका निष्कलंक, ये होगा, ठीक है। अब इसमें कौन सा संधि है ये भी पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है। तो इसमें जो है विसर्ग संधि है। विसर्ग संधि का एक ही पहचान है, ये जो दो बिंदी है, नी नी के बाद में जो दो बिंदी लगी हुई होती है, इसी इसके वजह से इसे पहचाना जाता है कि ये विसर्ग संधि है, तो ठीक है। निष्कलंक में विसर्ग संधि। यदि विसर्ग के पहले इकार या उकार आता है तो विसर्ग के बाद वर्ण का फ क ख प फ हो तो विसर्ग का यह शा हो जाता है, ठीक है। तो आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा, निष्कलंक। अगला क्वेश्चन है, समास कुछ दिया हुआ है और उस समास को दूसरे समास से मिलाना है, शब्द को दूसरे समास से मिलाना है कि इनमें से कौन सा शब्द जो है वो कौन सा समास है, ठीक है। तो इसमें देखिए विदेश गमन, अब विदेश गमन का अगर हम अर्थ निकालें या समास विग्रह करें तो क्या होगा, विदेश को गमन, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ए का टू पार्ट सही हो जाएगा। अगला है गिरिधर, तो गिरिधर का अगर हम समास विग्रह करते हैं तो पर्वत को धारण करने वाला, गिर माने पर्वत होता है, धर माने धारण करने वाला, तो पर्वत को धारण करने वाला अर्थात कृष्ण, तो ये इसमें कौन सा समास आ जाएगा, बहुव्रीहि समास। क्यों? क्योंकि बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि आ, कोई ऐसा शब्द जो दोनों मिलकर एक अलग अर्थ देते हैं। तो इसमें देखिए गिरधर जो है वो, गिरधर को क्या कहेंगे, गिरधर माने पर्वत को धारण करने वाला अर्थात वो कृष्णा, कृष्ण ने पर्वत को धारण किया था, तो आंसर इसका इसलिए बी गिरधर सॉरी बहुव्रीहि हो जाएगा।
अगला शब्द है देश विदेश। तो देश विदेश में कौन सा समास होगा? तो देश विदेश में देखिए इसमें द्वंद्व समास होगा। द्वंद्व क्यों होगा? क्योंकि इसमें जो ये डंडी खींची हुई बीच में, इसकी वजह से, क्योंकि द्वंद्व समास का बहुत ही आसान लक्षण है ये होता है द्वंद्व समास पहचानने का। जहाँ पे डंडी खींची हो पाई टाइप का, तो ये इसका द्वंद्व समास वहाँ पर हो जाता है। देश विदेश के बीच में जो डंडी खींच की वजह से द्वंद्व समास। द्वंद्व को द्वंद्व दंड दंड इस तरीके से कर लेते हैं तो वो रटा रहेगा, याद भूलोगे नहीं, ठीक है। यथाशीघ्र लास्ट में बचा अव्ययी भाव, तो अव्ययी भाव यथाशीघ्र समास हो जाएगा, ठीक है। यथाशीघ्र में अव्ययी भाव समास हो जाएगा। अव्ययी भाव माने कि जितना शीघ्र हो, और अव्ययी भाव में कि उसका पहला जो शब्द हो वो अव्यय से जुड़ा हो। अव्यय इसमें देखिए यथा शब्द जो वो एक अव्यय है, तो आंसर इसका इस तरीके से हो जाएगा। आप लोग इसको मिलान कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो कौन सा वाक्य जो है संयुक्त वाक्य का उदाहरण है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। ना कोई आया ना कोई गया, वो जैसे आया वैसे ही गया, वो आया और गया, वो आया तभी तो गया, ठीक है। इसमें बताना कि कौन सा संयुक्त वाक्य का उदाहरण, ठीक है। तो पहले संयुक्त वाक्य को जानते हैं कि किसे कहते हैं। तो जिन दो वाक्यों या जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य योजक, अब योजक कौन कौन से हैं, और, एवं, तथा, या, अथवा, इसलिए, फिर भी, नहीं तो, परंतु, किंतु, लेकिन आदि से अगर जुड़े हों तो उन्हें संयुक्त वाक्य कहा जाता है, ठीक है। अब ये चीज़ें जो है इसमें याद रखना है कि संयुक्त वाक्य में किसी से जुड़ा होगा कोई तो वो योजक होता है, जैसे और है, ठीक है, किंतु है, परंतु है, लेकिन है, इसलिए है, अथवा है, ये सारे शब्द अगर बीच में कहीं अगर वाक्य में दिखाई दें तो इसका मतलब वहाँ पे संयुक्त वाक्य है, ठीक है। अब इसमें देखिए कहाँ पर है, तो वो आया और गया, इसमें देखिए और आ गया, तो और आ गया इसलिए ये संयुक्त वाक्य हो जाएगा, ठीक है। अब ये इस, इस इजी हो जाता थोड़ा संयुक्त वाक्य को पहचाने का, अगर आपको ये पता है कि तथा या अथवा इसलिए फिर भी नहीं तो किंतु परंतु और लेकिन आदि से अगर कोई शब्द जुड़े हैं तो वहाँ पे संयुक्त वाक्य हो जाएगा। इस तरीके से इसमें जो है निकालते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य अशुद्ध है। अब अशुद्ध कौन सा वाक्य है इसको बताना, ठीक है। बाकी तीन शुद्ध हैं, अशुद्ध वाक्य इसमें से बताना है, ठीक है। तो देखिए पढ़ते हैं इसको। काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है, ठीक है। बी पार्ट है गांधी जी का चरखा चलाना स्वदेशी का प्रतीक था। वन जीवन के कष्टों का भय भी सीता को राम के अनुगमन से रोक नहीं सका। अपनी कुशल राजनी रणनीति से शिवाजी ने विपक्षियों के छक्के छुड़ा दिए थे। इसमें से बताना कि कौन सा वाक्य अशुद्ध है, बाकी सब शुद्ध है। तो इसमें देखिए काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा। अब इसमें <clears throat> जो है ये वाक्य अशुद्ध है, ए पार्ट, क्यों?
क्योंकि इस वाक्य में काशी शब्द कर्ता है जो सदैव स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है, जबकि इसमें जो है पुल्लिंग में प्रयुक्त हो गया, रहा है में प्रयुक्त हुआ, इसलिए पुल्लिंग में हुआ है, इसलिए रहा है के अनुसार पर रही है प्रयोग किया जाएगा इसकी जगह पर, ठीक है। तो ये वाक्य सही हो जाएगा। तो यहाँ पे ये त्रुटि है और ये पार्ट इसका सही हो जाएगा क्योंकि अशुद्ध वाक्य, बाकी तीनों शुद्ध वाक्य हैं, बिल्कुल करेक्ट हैं, ये ध्यान रखना होता है। अगला क्वेश्चन है कि मुहावरे से संबंधित है, मुहावरा दिया और उसका अर्थ हमें बताना कि क्या होगा, ठीक है। अब देखते हैं इसको। कान लगाना, तो कान लगाना मुहावरा का अर्थ होता है ध्यान देना या ध्यान देकर सुनना, ठीक है। कहते हैं कान लगा के मत, कान लगा के सुनो, ठीक है, तो उसका मतलब कि ध्यान दो, तो आंसर इसका हो जाएगा ध्यान देना, ठीक है। कान खड़े करना, कान खड़े करना मतलब कि चौकन्ना होना, चौकन्ना होना, ठीक है, दोनों कान खड़े होना इस तरीके से, तो इसका आंसर हो जाएगा चौकन्ना होना। आँख लगाना, आँख लगाना माने कि निगाह लगाना, ठीक है, आंसर इसका हो जाएगा निगाह रखना, ठीक है। कहते हैं ना कि आँख लगा के बैठो, हाथ लगा के बैठो, वहाँ मतलब निगाह रख के बैठो। आंखें खुलना, आंखें खुलना माने कि सजग होना, ठीक है, मेरी आंखें खुल गई उसको देख के, तो इसका मतलब कि वो सजग हो गया अब, तो इसका आंसर हो जाएगा सजग होना। इस तरीके से इसका मुहावरे का अर्थ भी हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। का बरसा जब कृषि सुखाने तब कहा जाता है जब कोई, ठीक है, इसका आंसर बताना है कि क्या होगा इसका अर्थ। का बरसा, सॉरी, का बरखा जब कृषि सुखाने, इसका अर्थ क्या होगा ये बताना। अब देखिए ऑप्शन दिया है समय पर काम नहीं हो, समय को व्यर्थ गंवा दिया जाता हो, समय का लाभ ना उठाता हो, समय का पालन करता हो, ठीक है। इसमें से बताना है कि इसमें अर्थ का कौन, इस शब्द का अर्थ क्या होगा, तो इसका होगा लोकोक्ति का समय पर काम नहीं हो, ठीक है। का बरखा जब कृषि सुखाने, इसका अर्थ ही होता है कि जब कृषि सूख गई है तो फिर बरखा या बरसात का क्या मतलब है, क्या अर्थ होता है, ठीक है। कृषि खेती फसल जो है सूखने के बाद अगर बारिश होता है तो उसका कोई अर्थ नहीं रह जाता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा कि समय पर काम नहीं हो, ये पार्ट इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो व्यक्तिगत पत्र के संबंध में कौन सा कथन असत्य है ये बताना है। अब देखिए इसमें दिया गया है इसके अंतर्गत बड़ों की तरफ से छोटों को पत्र लिखे जाते हैं, इसके अंतर्गत छोटों की तरफ से बड़ों को पत्र लिखे जाते हैं। इन पत्रों में सरलता और अपनी कुशलता के समाचार होते हैं। इन पत्रों में आपसी संबंध का कोई प्रभाव पर पत्र पर नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इसमें जो है अब बताना क्या है, व्यक्तिगत पत्र के संबंध में कौन सा कथन गलत है। तो व्यक्तिगत अथवा व्यक्तिगत पत्र जो है वो अनौपचारिक पत्र की श्रेणी में आते हैं। व्यक्तिगत पत्र से तात्पर्य ऐसे पत्रों से जिनमें व्यक्तिगत मामलों के संबंध में पारिवारिक सदस्य, मित्र या अन्य परिजन जो प्रियजन होते हैं उनको लिखा जाता है, ठीक है। इसमें आपका आंसर हो जाए व्यक्तिगत पत्र के संबंध में जो असत्य कथन है वो है इन पत्रों में आपसी संबंध का कोई प्रभाव नहीं होता है, ठीक है। ये हो जाएगा इसका answer D part, D part इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि व्यक्तिगत पत्र ऐसे पत्र होते हैं जो व्यक्तिगत मामलों के संबंध में पारिवारिक पारिवारिक जो है सदस्य, मित्र या अन्य पत्र प्रियजनों को लिखा जाता है। इस प्रकार के पत्र का आधार जो है व्यक्तिगत संबंध होता है। इन पत्रों में मन की भावनाओं को प्रमुखता दी जाती है, न कि औपचारिकता को। तो इस तरीके से इसका डी कथन जो है वो गलत हो जाएगा, गलत ही हमें निकालना था, ठीक है, क्योंकि इसमें लिखा आपसी संबंध का कोई प्रभाव नहीं होता, जबकि व्यक्तिगत में होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा पत्र व्यक्तिगत पत्र की श्रेणी में आएगा? तो इसमें व्यापारिक पत्र, प्रार्थना पत्र, मित्र को पत्र और संपादक के नाम पत्र, ठीक है। तो इसमें जो मित्र को पत्र जो है वो आएगा व्यक्ति या व्यक्तिगत पत्र की श्रेणी में, क्योंकि व्यक्तिगत पत्र ऐसे होते हैं जिनमें व्यक्तिगत मामलों के संबंध में लिखे जाते हैं, जिसमें पारिवारिक सदस्य हुए, मित्र हुए, अन्य प्रियजन हुए। तो आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा इस तरीके से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? यह क्वेश्चन है, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा गया है। तो पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति जो है वो हुआ है सौर सैनी अपभ्रंश, तो इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, सौर सैनी अपभ्रंश, ठीक है। अब पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत और सारी बोलियाँ आती हैं, जैसे खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है, बुंदेली है, कन्नौजी है, हरियाणवी है, ये सारी पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति से बने हुए अपभ्रंश से शैली है, ठीक है। इसके बाद जो है इसमें पैसाची जो दिया है ये पंजाबी से, पैसाची से जो निकला हुआ पंजाबी बोली निकली हुई है, ठीक है। मागधी से जो निकला है वो बिहारी बोली है, ठीक है, बिहारी। और अर्ध मागधी से जो निकला हुआ पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है, पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए, इसका एक चार्ट होता है, आप लोग उसको याद रखिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मुसलमान कवि की रचना प्रेम चिंगारी है, ठीक है, ये क्वेश्चन है इस तरीके से। तो इसमें देखिए प्रेम चिंगारी जो है ये रचना नजफ अली की है, नजफ अली, आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, नजफ अली, ठीक है। जायसी ने जो है वो लिखा था पद्मावत, जो कि बहुत ही फेमस बुक है इनकी, जायसी की पद्मावत, जो कि एग्जाम में पूछा गया बहुत बार, ठीक है। नूर मोहम्मद ने इंद्रावती और अनुराग बांसुरी, ठीक है, ये दोनों नूर मोहम्मद द्वारा लिखा गया था। शेख, शेख नबी ने जो है ज्ञानदीप ग्रंथ की रचना की है। तो ये चीज़ें आपको इसको इनके बारे में याद रखना है। लास्ट प्रश्न है, एज मेंशन दियर इन के लिए हिंदी में होगा, ठीक है, इसका हिंदी बताना है कि क्या होगा। जैसा कि उसमें उल्लेख किया गया, यथोक्त विषय जैसा कि बताया जा चुका है, समेकित रिपोर्ट प्रस्तुत की जाए, इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? तो इसमें देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए पार्ट, जैसा कि उसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है, एज मेंशन दियर इन इसका अर्थ होगा जैसा कि उसमें उल्लेख किया गया, ठीक है। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे, लगभग 25 क्वेश्चन इस टाइप के, जिसमें सभी, अ, जितने भी सिलेबस में दिया गया उस तरीके से कवर करने के। आपको कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट करके बताइए, और अगर वीडियो को पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आज का समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए thank you, नमस्कार।